Hello students, welcome to my YouTube channel learning maths. दोस्तों, आप दुकान पे जाते हो, कहीं पे भी किराने की दुकान पे, तो आप वहाँ पे जाते हो, आपको बता दिया कि एक किलोग्राम का मूल्य अस्सी रुपये है। अब आपको कैसे पता चला है चार सौ ग्राम का मूल्य कितना है, सात सौ पचास ग्राम का मूल्य कितना होगा। और अगर आपको बता दिया कि एक सौ बीस रुपये किलोग्राम दाल है, मान लीजिए आपको माना कि बता रहा हूँ मैं, और आपको आपको लेना है तीस रुपये की, तो आपको वो कितनी देगा, साठ रुपये की तो आपको कितनी देगा, अस्सी रुपये की तो आपको कितनी देगा। तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि आप मात्रा भी निकाल सकते हो और रुपये से आप मात्रा निकाल सकते हो और, और मात्रा से आप क्या रुपये भी निकाल सकते हो। पहले हम इस पे चर्चा करेंगे, जैसे कि आप मार्केट में कुछ भी दुकान पे सामान लेने गए, अब वहाँ पे आपको बता दिया कि एक किलोग्राम का मूल्य कितना अस्सी रुपये किलो है, मतलब कि कोई भी वस्तु है, जैसे कि मान लीजिए दाल है, अब आपको एक किलो का उसने बता दिया कि अस्सी रुपये किलो दाल है। अब अस्सी रुपये प्रति किलो दाल का मूल्य है, तो आपको लेना है चार सौ ग्राम दाल। तो चार सौ ग्राम दाल कितने की आएगी, सात सौ पचास ग्राम दाल कितने की आएगी। आप इस वीडियो में ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ कि आप फटाक से मात्रा को निकाल सकते हो। ठीक है बच्चों, आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो आपको पता है कि एक किलोग्राम का मूल्य कितना है, अस्सी रुपये है। एक किलोग्राम का मूल्य कितना है, अस्सी रुपये। अब अस्सी रुपये है तो एक किलोग्राम में कितना ग्राम होता है आपका, तो एक किलोग्राम होता है आपका एक हज़ार ग्राम। कितना होता है, एक किलोग्राम में कितना होता है, एक हज़ार ग्राम। अब एक हज़ार ग्राम होता है तो आपको क्या करना है कि एक ग्राम का मूल्य निकालेंगे सबसे पहले, कितने का, एक ग्राम का मूल्य। तो अब आपको क्या करना है, कितने रुपए प्रति किलो है, जितना भी आपका रुपये प्रति किलो है जो वस्तु, उसे अपन क्या लिखेंगे ऊपर वो लिखा, और बटे में क्या लिखना है, एक हज़ार। अब एक हज़ार सबके बटे में एक हज़ार ही आएगा, क्योंकि एक किलोग्राम में कितना होता है, एक हज़ार ग्राम होता है। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे आपको क्या लिखना है, जो भाव है, जो मूल्य है, उसका एक किलोग्राम का मूल्य लिखना है, जो भी आपका दे रखा है, और बटे में क्या लिखना है, एक हज़ार लिखना है। गुणा आपसे आप कितने ग्राम ले रहे हैं, यहाँ कितना है, चार सौ ग्राम ले रहे हैं अपन, तो यहाँ कितने लिखेंगे अपन, चार सौ। अब इसको हल कर लीजिए, आपका मात्रा चार सौ ग्राम की मूल्य निकल आएगा। देखना, दो जीरो से आपकी दो जीरो कैंसिल हो गई और इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गई, तो आपका कितना आ गया, आठ का गुणा अपन चार में कर लेंगे तो आठ चुके बत्तीस रुपये, कितना जाएगा आपका, बत्तीस रुपये। तो चार सौ ग्राम, चार सौ ग्राम कितने की आएगी आपकी, बत्तीस रुपये की आएगी। अब अगर आपसे पूछा है कि सात सौ पचास ग्राम का, तो सात सौ पचास ग्राम का निकालेंगे अपन। देखो वही ट्रिक रहेगी, सात सौ पचास ग्राम कितने रुपए प्रति किलो, अस्सी, तो अपन क्या लिखेंगे, अस्सी लिखेंगे, बटे में क्या आएगा आपका, एक हज़ार रहेगा।
गुणित, गुणे में क्या लिखना है आपने, कितने का निकालना है, सात सौ पचास ग्राम का, तो गुणे में क्या लिखेंगे, सात सौ पचास। ठीक है बच्चों, एक जीरो से एक जीरो कट गई और ये जीरो से ये जीरो कट गई। अब अपन क्या करेंगे देखना, दो से इन दोनों को काट सकते हैं अपन, दो से काटेंगे तो कितना जाएगा, दो चौके आठ, और ये कितना जाएगा, दो पंजे दस। पाँच से अपन पिचहत्तर को काट सकते हैं, तो पाँच से पिचहत्तर काटेंगे कितना आएगा आपका, पंद्रह, पाँच एकम पाँच पचम पच्चीस। तो आपका जो आया चार का गुणा अपन किसमें कर लेंगे, पंद्रह में, चार गुणित पंद्रह, तो पंद्रह चौक साठ रुपये में। तो सात सौ पचास ग्राम का मूल्य कितना आएगा आपका, साठ रुपये। तो आपको ये ट्रिक याद रखना है, आप कैलकुलेटर में कर सकते हो। क्या करना है आपको, जो आपका मात्रा दे रखी है, एक किलोग्राम का मूल्य दे रखा है वो लिखना, भागित क्या करना है, एक हज़ार करना है। एक हज़ार ये आएगा बटे में, क्यों, क्योंकि आपका एक किलोग्राम में कितना ग्राम होता है, एक हज़ार ग्राम होता है। एक हज़ार का भाग करना है और गुणे में क्या करना है, जितनी मात्रा आप ले रहे हो, चार सौ ग्राम तो चार सौ का, सात सौ पचास ग्राम गुणित सात सौ पचास ग्राम। तो इस टाइप से आप आसानी से मात्रा निकाल सकते हो। ठीक है बच्चों, आ गया होगा समझ में कि आप मात्रा से मूल्य कैसे निकाल सकते हो। चार सौ ग्राम का मूल्य कितना होगा, बत्तीस रुपये, सात सौ पचास ग्राम का मूल्य कितना होगा, साठ रुपये। अब इस रुपये से अपन मात्रा निकालेंगे। यहाँ पे क्या आपका रुपये से मात्रा, अब रुपये से मात्रा कैसे निकालते हैं ध्यान से समझना। जैसे कि आपको दे रखा है कि यदि किसी वस्तु का मूल्य एक सौ बीस रुपये है प्रति किलोग्राम है, कोई भी वस्तु है आप दुकान पे लेने गए तो उसका मूल्य कितना बताया उसने कि एक किलो का मूल्य कितना है, एक सौ बीस रुपये। अब तीस रुपये में कितनी आएगी, आपने उसे दिए तीस रुपये, तो तीस रुपये में कितने देगा, साठ रुपये में कितनी देगा और अस्सी रुपये में कितनी देगा। ध्यान से समझना कि एक किलोग्राम का मूल्य कितना है, एक सौ बीस रुपये। अब एक किलोग्राम का मूल्य होगा आपका एक सौ बीस रुपये, तो एक किलोग्राम में कितना होता है आपका, एक हज़ार ग्राम। कितना होता है, एक किलो में कितना होता है आपका, एक हज़ार ग्राम होता है। ठीक है बच्चों, अब अपन क्या निकालेंगे, तीस रुपये का, कितने रुपये, तीस रुपये में आपको वो कितनी मात्रा देगा। अब मात्रा से, रुपये से अपन मात्रा निकाल रहे हैं तो अपन इसे उल्टा कर देंगे, अस्सी बटा एक हज़ार लिखा था, तो अब अपन क्या करेंगे, ध्यान समझना, यहाँ पे लिखना है आपको एक हज़ार और बटे में क्या आएगा आपका, कितने रुपए प्रति किलोग्राम है, एक सौ बीस, तो आपका क्या जाएगा एक सौ बीस गुणे में, अब गुणित कितना है रुपये, तीस रुपये का पूछा है तो क्या लिख देंगे अपन, तीस, जीरो से जीरो गई, तीन से अपन किस तरह बारह काटेंगे चार बार में, चार का अपन इसमें भाग देंगे, चार का इसमें भाग देंगे कितने बार में जाएगा, चार दूना आठ बचे दो हो गए बीस, चार पंजे बीस और ये जीरो। अब जो आएगा ये आपका दो सौ पचास, ये किस में आएगा, ग्राम में आएगा, क्या आएगा, ग्राम। तो तीस रुपये में आपको कितनी, ढाई सौ ग्राम वस्तु मिलेगी जो भी आप वस्तु खरीदने जा रहे हो। ठीक है बच्चों, आ गया होगा आपको समझ में। यहाँ पे आपको क्या करना है, एक हज़ार के बटे में जो आपका रुपये प्रति किलोग्राम, जितने भी एक, एक किलोग्राम का मूल्य कितना है, एक सौ बीस रुपये, तो एक सौ बीस गुणे में कितने रुपये दे रखा आपका, तो उतने का लिख देना है। अब आपको मान लो साठ रुपये का पूछा है, तो साठ रुपये का अपन निकालेंगे, देखना कितना, साठ रुपये। तो वही तरीका रहेगा अपना, क्या करेंगे अपन, एक हज़ार बटे बटे में क्या आएगा, एक सौ बीस रुपये प्रति किलोग्राम है, एक सौ बीस गुणित कितना आएगा आपका, कितने रुपये का पूछा है, साठ रुपये का, तो क्या लिख देंगे साठ। जीरो से जीरो, छः से अपन ने बारह कितनी बार में काट लिया, दो बार में। अब दो का भाग अपन किस में देंगे, एक हज़ार में, तो दो का भाग एक हज़ार में देंगे तो कितना आएगा आपका, पाँच सौ ग्राम। एक सौ बीस आप समझ में आ गया होगा आपको, क्लियर हो गया होगा। एक सौ बीस की एक किलो, तो आधा किलो कितने की, साठ रुपये की, कितने रुपए की, साठ रुपये की आ जाएगी। अगर आपसे पूछा है कि अस्सी रुपये में कितना आएगा, तो अब अस्सी रुपये का अपन निकालेंगे, मान लो क्या लिखेंगे, एक हज़ार बटे में क्या लिखेंगे अपन, अस्सी गुणित, सॉरी एक सौ बीस आएगा, एक सौ बीस और गुणे में क्या आएगा आपका, अस्सी रुपये की, जितने रुपये की अपन निकाल रहे हैं। यहाँ आपका जीरो से जीरो गया, चार से इसे काटेंगे अपन तो ये कितना होगा, चार दून आठ, और ये कितना होगा, चार थ्री बारह। अब देखना यहाँ पे दो का इसमें अपन तीन से इसे नहीं काट सकते, तो दो का अपन इसमें गुणा कर लेंगे। दो का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, दो हज़ार, बटे में कितना आएगा आपका, तीन। अब तीन से इसमें भाग दे लेंगे, तीन से भाग देंगे कितना आएगा, तीछंग अट्ठारह बचे दो होगा बीस, फिर तीछंग अट्ठारह बचे दो होगा बीस, फिर तीछंग अट्ठारह दशमलव छः छः ऐसे चलता जाएगा ग्राम। तो छः सौ छाछठ पॉइंट छः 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 ग्राम आएगा आपका कितने रुपये में, अस्सी रुपये में। ठीक है बच्चों, आ गया होगा आपको समझ में कि आपको मात्रा दे, आपको एक किलोग्राम का मूल्य दे देंगे तो आप मात्रा निकाल सकते हो, और आपको एक किलोग्राम का मूल्य दे देंगे तो कितने रुपए में कितना मात्रा आएगी आपकी, मात्रा से मूल्य निकालेंगे और यहाँ एक सौ बीस रुपये में कितने आपको दिया उतना निकाल सकते हो।